Hello and welcome back to GK GS quick bite. तो लास्ट टाइम हम फुल लेंथ पेपर सॉल्व कर रहे थे और मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से हमारी सीरीज़ चल रही है ये। और गाइस, क्योंकि मेरे को टाइम नहीं निकल पा रहा है, इसलिए मैथ और रीजनिंग के लिए मैं आपसे बोलूँगा कि मैथ और रीजनिंग आप खुद से प्रैक्टिस करिए। PYQ, आप PEB की साइट पर जाएंगे तो आपको वहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिल जाएंगे और बहुत सारे यूट्यूब पर प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आपको मैथ और रीजनिंग की प्रैक्टिस करवा दी जाएगी। तो मैं यहाँ पर कोशिश करूँगा कि जैसा कि अपने चैनल का नाम है जनरल नॉलेज और जनरल साइंस और बाकी के जितने भी सब्जेक्ट हो गए, जैसे हमारे इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया और जितने भी सब्जेक्ट हो गए, सिर्फ मैथ और रीजनिंग को छोड़ के, क्योंकि वो अभी थोड़ा मेरे लिए टाइम निकालना मुश्किल हो पा रहा है, इसलिए तो मैं ये सब चीज़ें यहाँ पर आपको कवर करा दूंगा, तो जिससे जो आपके थ्योरी वाले को चैप्टर्स हैं वो आपको इजीली कोई दिक्कत नहीं आएगी उसमें। तो और वैसे भी इतना यहाँ फुल लेंथ हम सॉल्व कर रहे हैं तो इतनी उम्मीद हम करते हैं कि आपको थोड़ा बहुत बेसिक पता होगा इंग्लिश का या अदर सब्जेक्ट का। तो स्टार्ट करते हैं आज फिर से हम, ये हमारा इंग्लिश का सेशन है, इसके इसके जो अगला सेक्शन आएगा वो देखते जाएंगे हम कैसा कैसा आता जाता है। तो चलो पहले क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि out of the four sentence choose the one which is grammatically correct. इनमें से वो सेंटेंस चूज करो चूज करो जो कि ग्रामेटिकली करेक्ट है। तो देखिए चारों ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें से इन्होंने बताया है the principal has appointed three new teachers this year, तो ये इनका करेक्ट आंसर है। तो हम पहले इसका ऑप्शंस देख लेते हैं, मतलब इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो देखिए the principal is a singular subject, तो प्रिंसिपल क्या है, ये आपका एक सिंगुलर सब्जेक्ट है, है ना। Singular subject agree with singular verb, on the basis we can eliminate option number three and four, क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट एग्रीज करता है सिंगुलर वर्ब के साथ, इसलिए ऑप्शन नंबर थ्री जो कि आप देख सकते हैं और ऑप्शन नंबर फोर इन्होंने एलिमिनेट कर दिए, है ना। प्रिंसिपल हैव बीन लिखा है यहाँ, प्रिंसिपल हैव बीन लिखा है, ये ये इन्होंने एलिमिनेट कर दिए दोनों ऑप्शन। आगे देखते हैं, आ, उसके आगे एक्सप्लेनेशन में दे रखा है कि ऑन द बेसिस, हाँ ठीक है, फिर उसके बाद दे रखा था given sentence follow the structure of present perfect tense. The structure is, और प्रेजेंट परफेक्ट का स्ट्रक्चर क्या रहता है, सब्जेक्ट प्लस हैज या हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। तो करेक्ट सेंटेंस क्या रहेगा हमारा, द प्रिंसिपल हैज, ना कि हैव, वहां पर क्या ऊपर हैव दिया हुआ था, ये मैं कर रहा हूं उसको टिक, आप समझ जाना। The principal has appointed three new teachers this year, thus option number two is grammatically coherent sentence. ठीक है, तो इसको आप ध्यान में रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। यहाँ पर भी हमसे पूछा जा रहा है हमें ग्रामेटिकली करेक्ट बताना है, तो देखते जाते हैं इन सारे सेंटेंस में जो ग्रामेटिकली करेक्ट है वो ये है, the artist has drawn a beautiful picture of the baby. अब देखते हैं इसमें बाकी ऑप्शन में क्या क्या लिखा है, जैसे फर्स्ट फर्स्ट में लिखा हुआ है the artist has drew a beautiful picture of the baby. Third option में लिखा the artist has draw a beautiful picture of the baby, और फोर्थ ऑप्शन में लिखा हुआ था आर्टिस्ट। अब देखते हैं इसमें क्या मतलब ये करेक्ट क्या ऑप्शन नंबर टू। देखिए हैज देखते जाइए। हैज़ हैव टेक्स वर्ब की थर्ड फॉर्म, मतलब वी थ्री लिखा है ना, वर्ब की थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब है ना। हैज़ हैव क्या लेते हैं, वी थ्री लेते हैं। Third form of draw is drawn होगा, है ना। ड्रॉ का थर्ड फॉर्म क्या रहता है, आपने फर्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म पढ़े होंगे ना, वो तो ड्रॉन होता है। The artist is a singular subject, artist क्या एक सिंगुलर सब्जेक्ट है, singular subject agree with singular verb, तो करेक्ट क्या बनेगा, artist, artist has drawn, drawn a beautiful picture of the baby. तो देखिए इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर टू एकदम ठीक है कि artist has drawn a beautiful picture of the baby, ठीक है। अब ऊपर क्या हो रहा था, यहाँ देखो ड्रू लिख दिया उन्होंने, जबकि हमको बताया गया था कि सेकंड फॉर्म लगेगी, ठीक है। ड्रॉ, ड्रॉन, ड्रॉ, ड्रू और ड्रॉन, मतलब हमको क्या बताया गया था, थर्ड फॉर्म लगेगी, सॉरी, तो थर्ड फॉर्म होगी ना ड्रॉन, तो, तो ड्रॉन सही है। यहाँ भी देखो, यहाँ ड्रॉ ये फर्स्ट फॉर्म हो जाएगी, ये भी फर्स्ट, ये सेकंड फॉर्म है और ये, ये सेकंड फॉर्म है। तो देखो क्या होती है, ड्रॉ होती है, ड्रॉ फर्स्ट फॉर्म हो गई, उसके बाद आती है drew, D R E W drew, और उसके बाद आती है drawn, D R O, D R A, sorry third form क्या होती है, D R A W N, D R A W N, है ना। तो ये आप याद रखना, ड्रॉ, ड्रू और ड्रॉन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, देखते जाइए। तो अब अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे पूछ रहे हैं, out of the four given, out of the four word only one is spelled correctly. Spelling से रिलेटेड क्वेश्चन आया है, ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो इसलिए आप इसको थोड़ा सीरियसली पढ़िएगा, क्योंकि ये पहले पूछे जा चुके हैं हमसे, ESB या VYPAM ने हमसे ये क्वेश्चन पहले पूछे हैं। तो देखते जाइए इसमें क्या पूछा जा रहा है कि हमको इसमें करेक्ट स्पेलिंग बतानी है, करेक्ट स्पेलिंग क्या है। तो स्पेल करेक्ट में हम देखते हैं, तो इन्होंने करेक्ट आंसर दिया है एनी, एनी एनिहिलेट। एनिहिलेट ये एकदम सही स्पेलिंग है, बाकी ये सारी गलत हैं। अब देखते हैं जो गलत है उनको हम सही कर लेते हैं। तो देखते जाइए कि एब्सेंस की स्पेलिंग ये रहती है, A B S E N C E, absence, ठीक है। देन एक्वाइटेंस की ये लिखी हुई है, आप इसको खुद से लिख के देखिएगा। देन एक्सेलरेट की ये रहती है, ये मैंने आपको दिखा दिया, शो कर दिया, ये आप इसको खुद से लिख लेना। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है, एनी, एनिहिलेट है। एनिहिलेट का मतलब क्या होता है ये भी आप देख लीजिए, मीन्स टू डिस्ट्रॉय कंप्लीटली, किसी चीज़ को कंप्लीटली डिस्ट्रॉय करना होता है एनिहिलेट। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। यहाँ भी चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, मतलब चार, अ, आपको स्पेलिंग दे रखी है। अ, one is not spelled correctly ये लिखा हुआ है। देखिए थोड़ा कंफ्यूज मत होइए कभी भी, क्वेश्चन अच्छे से पढ़ा करिए हमेशा। कौन सी इनमें से सही तरीके से स्पेल्ड नहीं है, नॉट स्पेल्ड करेक्टली। तो देखिए ब्रेकेज ये लिखा है ना, ये सही से स्पेल नहीं है, बाकी ये सब सही है। बिजनेस की स्पेलिंग सही है, वृत्त की सही है और ब्रिलियंट की भी सही है। तो देखिए ब्रेकेज का करेक्ट, अ, स्पेलिंग प्रोनाउंसिएशन क्या है, the correctly spelled word is breakage, B R E A K A G E. और वहाँ क्या लिखा हुआ था मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ लिखा हुआ था B R A के ए जी ई, तो ये तो गलत था। तो सही क्या होगा हमारा, ये होगा। मैं इसको करेक्ट मतलब राइट टिक कर रहा हूँ, आप देख लीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं।
Next question, question number 5 पर आ गए हैं। This dog does not belong blank anyone. तो यहाँ पर हमसे आपसे क्या पूछा जा रहा है, प्रीपोजिशन पूछा जा रहा है। तो यह, ये जो कुत्ता है ये बिलोंग नहीं करता, बिलोंग टू एनी वन होना चाहिए, टू एकदम ठीक है। तो this dog does not belong to any one, यहाँ टू एकदम करेक्ट प्रीपोजिशन होगा। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 6। यहाँ बोल रहा है the boy become violent when the watchman refuse them entry blank the park. मतलब वॉचमैन ने बॉय को पार्क में एंट्री करने से मना कर दिया, तो बॉय क्या हो गया, गुस्सा हो गया। तो आपको क्या बताना, आपको प्रीपोजिशन बताना है। तो कहाँ पर एंट्री करने से मना कर दिया, पार्क में, तो उसके लिए हम क्या बोलेंगे, इनटू द पार्क। तो इनटू एकदम करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है blank French is the official language in many different countries. तो इसमें कोई आर्टिकल नहीं लगेगा, है ना। तो हम देखते हैं इसका थोड़ा एक्सप्लेनेशन। तो देखिए ये आपको विजिबल हो रहा होगा। देखिए article are not used before the name of language, किसी भी लैंग्वेज के पहले हम कोई आर्टिकल यूज नहीं करते। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने स्टार मार्क कर रखा है। Here French is used as a language, इसलिए हम कोई आर्टिकल यूज नहीं कर रहे हैं, है ना, बस आप इतना ध्यान रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, यहाँ पर पूछा जा रहा है the nightingale has blank sweet voice, है ना। तो यहाँ भी हमको क्या बताना है, हमको फिलिंग द ब्लैंक्स करना आर्टिकल के साथ, सही आर्टिकल के साथ। द नाइट एंगल हैज में क्या होगा, यहाँ पर स्वीट वॉइस लिखा हुआ है, तो यहाँ करेक्ट आंसर होगा a sweet voice. Nightingale has a sweet voice. तो देखिए इसको एक्सप्लेनेशन देखते हैं। देखो article are placed before a noun, किसी भी नाउन के पहले हम आर्टिकल लगाते हैं। To refer number that is 1 we use article a an. Article is the use, article the is used to refer, uh, to a particular or definite noun. Here a general characteristics of nightingale is stated. To refer a general characteristic article a या an को हम यूज करते हैं। Thus a sweet voice is the correct uses. समझ गए, जब भी हम कोई जनरल कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात करेंगे तो ए और एन का यूज करते हैं, इसलिए हमने नाइट एंगल के आगे यहाँ पर ए लगाया है। Has a sweet voice. Next question, question number 9। यहाँ हमसे पूछा जा रहा है, हमको फिलिंग द ब्लैंक्स करके बताना है, और पूछा क्या जा रहा है, we must note, we must not complain about the problem blank help to put it right, है ना। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, we must not complain about the problem but help to put it right. ठीक है, इसका आप ध्यान में रखिएगा। Next question, question number 10, out of the given 4 option choose one to join, uh, the two sentence given below to make a meaningful sentence. तो इन दोनों में, इन दोनों सेंटेंस के बीच में आप क्या चीज़ ज्वाइन करेंगे तो ये सेंटेंस आपका मीनिंगफुल बन जाएगा। तो हम क्या ज्वाइन करेंगे, वाइल ज्वाइन करेंगे। पूरा सेंटेंस पढ़ लेते हैं। He likes football while I prefer rugby. Rugby भी एक गेम होता है, तो उसका आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
यहाँ पर हमको फिलिंग द ब्लैंक्स करना है। Our company blank get the order if the client agrees to to the price. Our company our company might might एकदम सही है, might get the order if the client agrees to the price. अगर क्लाइंट उस प्राइस के लिए एग्री हो गया तो हमारी कंपनी शायद माइट गेट द ऑर्डर, ठीक है, इसका आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं, ये आप देख लीजिएगा इसका एक्सप्लेनेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ हमसे पूछा जा रहा है find the word which can be replace the given sentence. A large building on a farm in which animal और hay and grain are kept, तो उसको हम क्या बोलते हैं? इसके लिए हमको मतलब एक सिंगल वर्ड देखना है, तो उसको हम बोलते हैं बार्न बोलते हैं, बी ए आर एन, ठीक है। A large building on a farm in which animal और hay and grain are kept, उसको हम क्या बोलते हैं? बार्न बोलते हैं, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं, उसके और एक्सप्लेनेशन आप देख लीजिए। जैसे हाइव हम कब बोलते हैं? आ अ बी हीव, जो बी हीव होता है उसको हम हाइव बोलते हैं। हच किसको बोलते हैं? बॉक्स और केज को हम हच बोलते हैं। कनल किस, कैनल किसको बोलेंगे? A small shelter for a dog, जो डॉग के लिए स्मॉल शेल्टर बनाया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? कैनल बोलते हैं। आप देख लीजिएगा, मैं इसको अंडरलाइन कर रहा हूँ, कैनल, ठीक है। Next question number thirteen, find the word which can be replace the given sentence. हमको मतलब कोई एक तरीके से एक वर्ड बताना है, इस पूरे सेंटेंस को कौन सा वर्ड बदल देगा। तो सेंटेंस क्या है? Seeking and enjoying the company of other. इसको, इसके लिए हम क्या बोलते हैं? इसके लिए हम बोलते हैं शोशी, सोशेबल, सोशेबल बोलते नहीं है, सोशेबल हो तुम तो काफी सोशेबल हो, ये बोलते हैं सोशिएबल, सोशिएबल, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं सोशिएबल का मतलब क्या रहता है? टू सीक और enjoy the company of other, है ना, दूसरों की कंपनी एंजॉय करने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में हमको अब बताना है, ये एरर डिटेक्ट करना है कि कौन से ऑप्शन में एरर है। तो यहाँ पर उन्होंने बताया ऑप्शन नंबर सी, जो कि ये लिखा हुआ है डजेंट शी, इसमें एरर है। पूरा सेंटेंस हम पढ़ने की कोशिश करते हैं जो कि गलत वाला है। इन्होंने दे रखा है Jenny, Jenny doesn't know James, doesn't she. तो देखो इसका करेक्ट आंसर ये हमको दिख रहा है क्वेश्चन टैग वाला, आ, मतलब उस, उस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया है, तो उसका हम एक्सप्लेनेशन देखते हैं। The given sentence is in present tense, ठीक है ना, प्रेजेंट टेंस में सेंटेंस है वो हमें समझ में आ रहा है। Question tag is used at the end of the sentence, ठीक है। Question tag is consist of a helping verb and a pronoun. A negative sentence has a positive question tag. ये बात तो आपको पता होना चाहिए, क्वेश्चन टैग वाले टॉपिक में जो भी नेगेटिव सेंटेंस होगा वो पॉजिटिव में बदलेगा और पॉजिटिव सेंटेंस नेगेटिव में बदल जाता है। Thus the correct, the error is in part number C of the sentence. The correct question tag to be used here is does she. तो यहाँ पर क्या यूज होगा? Does she, does she.
ठीक है ना। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ये वाला कि Jenny doesn't know James does she, यहाँ पर डज she होगा ना कि डजंट she होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। यहाँ पर भी हमको एरर डिटेक्ट करना है और यहाँ पर कोई भी एरर नहीं है, ऑप्शन नंबर डी हमारा एकदम करेक्ट आंसर है। तो हम पढ़ लेते हैं, it is easier to read English than to speak it, ठीक है, तो एकदम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। यहाँ हमसे पूछा जा रहा है, हमको इडियोमेटिक एक्सप्रेशन देखना है और बताना है क्या है। To see, to see eye to eye in the sentence given बोलो, मतलब इसका मतलब क्या होता है to see eye to eye को। तो देखो पढ़ते हैं पूरा, my father and I see eye to eye on most things. तो उसका मतलब क्या होता है, सी आई टू आई का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है to agree with someone, okay, to agree with someone. Next पर आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ गए हैं। यहाँ पर नहीं, सिक्सटीन तो हम देख चुके हैं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर देखते हैं। यहाँ पर इस इडियो में, इस इडियोमेट्रिक एक्सप्रेशन का मतलब बताइए, the apple of his eye. तो इसका मतलब क्या, the person someone like the most और इज वेरी प्राउड ऑफ। हम कहते हैं ना हिंदी में वो मेरी आँखों का तारा है, इस तरीके से the person of his eye, इसका मतलब क्या हुआ, the person someone like the most और is very proud. Next question number eighteen, यहाँ पर पूछा जा रहा है हमसे कि जो अंडरलाइन वर्ड है इस वर्ड के बारे में हमको क्या बताना है, यहाँ सिमिलर मीनिंग बताना, मतलब सिनोनिम्स बताना। तो ग्लिम्स का सिनोनिम्स क्या रहता है, ग्लिम्स का होता है ग्लांस, ओके, ये इसका सिनोनिम है। सेंटेंस था he had a glimpse of the picture. Glimpse का मतलब होता है ग्लांस, मतलब ग्लांस एक सिनोनिम है ग्लिम्स का। और मैं इसको आपको बता देता हूँ कि ग्लिम्स का मतलब होता क्या है, to have a glance at a something और partial view. Example, I caught a glimpse at the beautiful painting drawn by him. She glanced the notes before entering the examination hall. इस तरीके से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। यहाँ पर अंडरलाइन वर्ड अगेन दे रखा है और हमको इसका अपोजिट मीनिंग बताना है, मतलब एंटोनिम बताना है। तो बताइए ब्लेस्ड का एंटोनिम क्या रहेगा। ब्लेस्ड का रहेगा कर्स्ड। ब्लेस्ड कहते हैं ना कि मैं तो यार ब्लेस्ड हूँ काफ़ी, तो कर्स्ड, कर्स्ड मतलब, अ, श्राप बोलते हैं शायद इसको अपन हिंदी में क्या बोलेंगे। देखिए ब्लेस्ड का मतलब क्या होता है, मेक होली, और opposite of blessed is to say rude, मतलब बुरी, मतलब से रूड और ऑफेंसिव वर्ड, मतलब अपशब्द कहना, वो क्या हो जाएगा आपका, कर्स्ड हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हमको अगेन अपोजिट बताना है। Find the opposite of the highlighted word. Attract का अपोजिट क्या रहेगा, अट्रैक्ट मतलब आकर्षक, इसका अट्रैक्ट क्या होगा, मतलब इसका अपोजिट क्या होगा, रिपेल होगा। हम ये टर्म बेसिकली जो साइंटिफिक टर्म में यूज़ करते हैं मैग्नेट में ज़्यादा यूज़ करते हैं। ये नॉर्थ मैग्नेट है, ये साउथ पोल है, ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं नॉर्थ साउथ। और रिपेल कब करेंगे बताइए, तो नॉर्थ नॉर्थ रिपेल करते हैं। ये मैं बस आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अब चलिए इंग्लिश हमारा कंप्लीट हो गया है, अब हम यहाँ पर बात करेंगे साइंस की, ठीक है। I hope so ये शायद साइंस ही है क्योंकि क्वेश्चन दिख रहा है मैग्नीशियम ऑक्साइड से। चलिए, तो ये फुल लेंथ पेपर है वैसे किसी का, तो ये पूरा सॉल्व ही है, मतलब फुल लेंथ पेपर है, एकदम सॉल्व मिलेगा आपको। चलिए, तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है magnesium oxide is. Magnesium oxide क्या है, ये एक बेसिक ऑक्साइड है, बस आपको इतना पता होना चाहिए।
Next question number two is the protozoa which can perform photosynthesis. ऐसा प्रोटोजोआ जो परफॉर्म करता है फोटोसिंथेसिस वो क्या होता है? वो होता है अगलीना, अगलीना, ठीक है। अगलीना एक ऐसा प्रोटोजोआ है जो फोटोसिंथेसिस फॉर्म करता है। ज़्यादा डीप में नहीं जाना है, बस आप पढ़ते जाइए। Light cause the sensation of, तो लाइट कैसा सेंसेशन करता है? विजन का सेंसेशन करता है ना, दिखाने वाला। Next is deep sea diving vessels have to withstand pressure from the crushing effect of sea water acting, ठीक है। तो ये क्या कहना चाह रहा है? Deep sea diving vessels have to withstand pressure from the, from the crushing, crushing, sorry मैंने पहले कुछ गलत बोल दिया होगा, crushing effect of sea water acting. तो कहाँ पर एक्ट करता है ये? सभी तरफ, डाउनवर्ड भी होगा, साइड वे भी होगा, अपवर्ड भी होगा। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? इन ऑल डायरेक्शन, है ना। जो डीप सी डाइविंग वेसल है have to withstand pressure from the crushing effect of sea water acting in all direction. Next question, what is formed when zinc react with sodium hydroxide. जब आपका जिंक सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्ट करेगा तो क्या फॉर्म होगा? तो क्या फॉर्म होगा? वो होगा आपका sodium zincate and hydrogen gas, ठीक है, sodium zincate and hydrogen gas. Next question, basic filtration unit of kidney is. Kidney की बेसिक फिल्ट्रेशन यूनिट क्या रहेगी? वो होगी आपकी ग्लोमेरुलस, ठीक है, ग्लोमेर-, ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस आपकी क्या है? ये एक बेसिक फिल्ट्रेशन यूनिट है किडनी की, ग्लोमेरुलस, ध्यान में रखिएगा। Next question number seven, the period when menstrual cycle stop is. तो जब मेंस्ट्रुअल, यूजुअली फीमेल्स में रहता है, जब वो साइकिल स्टॉप होती है तो कौन सा पीरियड रहता है? वो रहता है मेनोपॉज रहता है। Next question is question number eight, salt used in food is. तो जो फूड में सॉल्ट यूज होता है वो क्या रहता है आपका? सोडियम क्लोराइड, ध्यान रखिएगा, नमक जो आपके खाने में उपयोग होता है वो क्या रहता है? Sodium chloride. Next question, which of the following non metal occur as solids. कौन सा नॉन मेटल अकर होता है सॉलिड्स की तरह? तो ये कौन सा होता है आपका? All of the above, iodine, carbon, sulphur, ये सब क्या सॉलिड की तरह अकर होते हैं, ये सारे नॉन मेटल अकर होते हैं सॉलिड्स की तरह। Next question, which of the following is not characteristics of displacement. Displacement का कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है। करेक्ट आंसर क्या है? It is always positive. ये चीज, ये कैरेक्टर नहीं होता, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होती है ना एक, उसमें ये वाला कैरेक्टर कभी नहीं होता, लेकिन हमसे पूछा गया कि कौन सा नहीं होता, तो ये सही आंसर होगा यही वाला, it is, it is, it is always positive. वैसे ये डिस्प्लेसमेंट में नहीं होता। क्या क्या होता है डिस्प्लेसमेंट में? वो होता है आपका it has both magnitude and direction. Sorry मैंने ये रिएक्शन बोल दिया आपसे केमिकल केमिस्ट्री का समझ के, एक्चुअली डिस्प्लेसमेंट पूछ रहे हैं, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट वाला डिस्प्लेसमेंट पूछ रहे हैं, और पूछ रहे हैं कि डिस्प्लेसमेंट में आ, आ, मतलब क्या चीज़, कौन सा कैरेक्टर नहीं होता। तो डिस्प्लेसमेंट आपका कभी पॉजिटिव नहीं हो सकता, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए, इसलिए ये करेक्ट आंसर है। तो इसमें डिस्प्लेसमेंट के कैरेक्टरिस्टिक्स कौन कौन से हैं तो वो आप सुन लीजिए। It has both magnitude and direction, ये डिस्प्लेसमेंट का कैरेक्टर है। Its magnitude is less than और equal to the actual path length of the object, ये भी उसका एक कैरेक्टर है। It can be zero, displacement zero बिल्कुल हो सकता है, आप किसी सर्कुलर पाथ में जाएंगे तो डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाएगा आपका। तो इसलिए इट इज़ ऑलवेज पॉजिटिव, ये वाला जो कैरेक्टर है ये गलत हो गया, ठीक है, पर उन्होंने पूछा हमसे था नॉट कैरेक्टरिस्टिक्स, तो ये वाला सही आंसर है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 पर आते हैं। Which of the following is lighter than water, इनमें से कौन सी चीज़ पानी से ज़्यादा लाइटर है? तो देखिए पानी से ज़्यादा लाइटर सिर्फ और सिर्फ पोटेशियम होता है, बाकी ये सब पानी से ज़्यादा डेंस रहते हैं, ठीक है। आयोडीन, सल्फर, ग्रेफाइट, ये सब क्या होंगे, डेंस होंगे, लेकिन जो पोटेशियम है वो क्या रहेगा, वो लाइटर होगा पानी से, पानी से ज़्यादा लाइटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Which of the following is the action at distance force, इनमें से कौन सा, विच ऑफ द फॉलोइंग, इनमें से कौन सा action at distance, at distance force, तो क्या है, मैग्नेटिक फोर्स। मैग्नेटिक फोर्स क्या है, ये है एक्शन एट डिस्टेंस फोर्स, बस इतना आप ध्यान में रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 पर आते हैं। Which of the following can not produce a virtual image, इनमें से कौन सा वर्चुअल इमेज प्रोड्यूस नहीं करता? तो ये सारे ही वर्चुअल इमेज प्रोड्यूस नहीं करते। प्लेन मिरर हो गया, कॉन्वेक्स लेंस हो गया, कॉन्केव मिरर हो गया, ऑल ऑफ द अबव, मतलब all of the above can produce a virtual image, नहीं नहीं, मतलब ऑल ऑफ द, ये सभी वर्चुअल इमेज फॉर्म करते हैं। पूछा क्या जा रहा था आपसे, which of the following can not produce virtual image, इनमें से कौन सा वर्चुअल इमेज प्रोड्यूस नहीं करता? तो उसका करेक्ट आंसर क्या होगा, क्योंकि ये सब तो करते हैं, तो उसका करेक्ट आंसर रहेगा all of the above can produce a virtual image. ये जो ऊपर जितने भी दे रखी ये सभी प्रोड्यूस कर सकते हैं वर्चुअल इमेज को, तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा, है ना। Next question, question number 14, during electroplating the pure metal is deposited at. Electroplating जो मैंने प्रोसेस बताई थी आपको कि दो प्लेट को ऐसे मतलब इसको हेल्ड कर देते हैं ऐसे इलेक्ट्रिकल सप्लाई से, और फिर हम यहाँ पर अपना सॉल्यूशन रहता है और एक जगह से पेंट दूसरी जगह इसको चढ़ाया जाता है इलेक्ट्र-, इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू, ऐसे कुछ कनेक्शन बना के। तो ये पूछा जा रहा है कि इनमें से जो प्योर मेटल को हम डिपॉजिट कराते हैं ना, the pure metal is deposited at, जैसे मान लो ये मैंने ए दे दिया, ये बी दे दिया, अब मान लो इस वाली मेटल को, इस वाली मेटल पे मैं प्योर मेटल डिपॉजिट करा रहा हूँ, तो जो भी कहने का मतलब ये है कि प्योर मेटल जो कि डिपॉजिटेड होती है वो किस, किस वाले उस पर होती है, मतलब ये जो होता है ना आपकी प्लेट जो लगती है, एक कैथोड होती है, एक एनोड होती है, तो किस पर होती है प्योर मेटल? हमेशा कैथोड पे होती है, आप उसको ध्यान में रखिए, एकदम लर्न कर लीजिए। Next question number 15 is blood from the lungs enter the heart through the, फेफड़ों से हार्ट में जो, अ, ब्लड एंटर किया जाता है, blood from the lungs enter the heart, फेफड़ों के द्वारा जो हार्ट में खून को हम भेजते हैं वो हम किसके थ्रू भेजते हैं? हम भेजते हैं पल्मोनरी वेन के थ्रू, इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। Next question, question number 16, wind is blank air. तो विंड क्या है? विंड एक मूविंग एयर है, सिंपल क्वेश्चन था। Question number 17, ignition temperature is the temperature at which a combustible substance क्या करेगा? Combustible substance catches fire. Next question number 18, animal cell does not have, animal cell does not have what? Animal cell does not have chloroplast, ध्यान में रखिए। Next question number 19, the smallest particle of matter is, matter का सबसे छोटा पार्टिकल क्या रहता है? आपका एटम रहता है। इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग एटम एकदम करेक्ट आंसर है, आ atom. Next question number 20, sexual match, sexual maturity in male is started at the age of, तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा 13 to 14 year. Next question number, अब देखिए हमारा साइंस कंप्लीट हुआ, उससे पहले हमने इंग्लिश कंप्लीट किया था, अब हम आ गए हैं ये जनरल नॉलेज के क्वेश्चन, जिसमें आपको एमपी के भी क्वेश्चन मिक्स मिलेंगे। तो यही पैटर्न है आपका ESB का, आपको 20 से 22 क्वेश्चन के बीच में मिलेंगे हर सेक्शन से, 20-22 ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, तो उसके लिए आप प्रिपेयर्ड रहें। तो आदेश श्रीवास्तव वाज रिनॉन्ड। अब देखिए एक और बात, ये पेपर क्या है? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का है, PYQ है, तो उसमें पुराने क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, तो आप उसमें टेंशन मत लीजिए, आप अभी करंट अफेयर पढ़ते रहिए, जो भी आप जहाँ से भी पढ़ रहे हैं, तो बस आप बस देखते जाइए। तो Adesh Srivastava was a renowned, ये क्या है? ये एक म्यूजिक डायरेक्टर है, ठीक है। Next question is honey production is famous in the district of, जो शहद का प्रोडक्शन होता है फेमस कौन से डिस्ट्रिक्ट में? मुरैना का फेमस है, एमपी के मुरैना एक डिस्ट्रिक्ट है मुरैना, वहां पर फेमस है क्या? Honey production. Next question is how many world heritage sites are there in Madhya Pradesh. तो मध्य प्रदेश में कितनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट है? 3। अब ये जब क्वेश्चन पूछा गया था तब, क्योंकि ये पुराने सालों का पेपर है, तब 3 थे। अब लेटेस्ट कितनी है ये आपको याद करना है, मतलब आपको सर्च करना है खुद से और देखना है कि ग्वालियर फोर्ट ऐड हुआ है कि नहीं हुआ है, खजुराहो टेम्पल कब हुआ था, ये सब आपको खुद से देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, Hoshangabad security paper mill was commissioned in the year. तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है एमपी वालों के लिए। 1967 में कमीशन की गई थी होशंगाबाद सिक्योरिटी पेपर मिल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, question number 5, in which district are the Chintaharan Ganesh Mandir, ध्यान में रखिए ये नाम, चिंताहरण गणेश मंदिर एंड श्री रानी सती दादी दादी जीस टेम्पल लोकेटेड। तो किस डिस्ट्रिक्ट, किस डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है ये? ये आगर मालवा में लोकेटेड है, चिंताहरण गणेश मंदिर एंड श्री रानी सती दादी जीस टेम्पल, इसको आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 पर आते हैं। यहाँ हमसे पूछा जा रहा है in which of the following district are big reserves of manganese found. कौन से डिस्ट्रिक्ट में मैंगनीज के भंडार आपको मिले हैं? तो किस में मिले हैं? ये बालाघाट में हमको मिले हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। यहाँ क्वेश्चन नंबर सेवन में हमसे पूछा जा रहा है, in which of the following year did the Madhya Pradesh chief minister go on a four day visit to Singapore? तो किस किस साल में गए थे? 2016 में गए थे, सिंगापुर की विजिट पर गए थे एमपी के chief minister. Next question is, in which stadium did Sachin Tendulkar score maiden 200 run in an ODI in 2010? तो कहाँ पर किया था ये? कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम ग्वालियर में किया था सचिन तेंदुलकर ने, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन पर आते हैं। From which of the following district does the Chambal river originate? Chambal river originate होती है, मतलब कहाँ से ओरिजिनेट होती है? इंदौर डिस्ट्रिक्ट से ओरिजिनेट होती है। Next question number ten is, who in 2015 entered the Guinness Book of the World Record for the longest continuous ride standing on the seat of a motorcycle for 32.3 kilometer? तो देखिए ये 2015 से पूछा जा रहा है क्योंकि ये क्वेश्चन पेपर 2014-15 के आसपास का ही होगा। तो ये पूछा जा रहा है कि किसको गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड मिला था ऐसा करने के लिए, मोटरसाइकिल 32.3 किलोमीटर ये राइड करी है इन्होंने इसके लिए, वो भी कैसे, स्टैंडिंग सीट पर खड़े होकर। तो किसको मिला था? रत्नेश पांडे को मिला था ये, है ना। Next question, question number 11, which of the following places have S E Zs in Madhya Pradesh? तो कहाँ पर है? बोथ ऑफ द अबव, मतलब जबलपुर में भी है और इंदौर में भी है। अभी क्या है एस ई जेड्स, तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, थोड़ी सी कुछ लाइन पढ़ते हैं हम। Madhya Pradesh is fast emerging as a location of choice for I T companies. MP has 5 operational S E Zs, 7 notified S E Zs and 12 formally approved S E Zs. Existing IT park at Electronic Complex Indore. Next point, Crystal IT Park Indore and Malanpur Gwalior and proposed IT park at Bhopal and Jabalpur. IT electronic and IT based on policy successful effort are being made to attract investment in the industries. Next point is major pharmaceutical cluster in the state include Pithampur, Indore, Dewas, Mandideep, Bhopal and Ujjain. आगे और पढ़ते हैं। अभी हमको जो बेसिक बात है वो हम पूरी हम और पढ़ लेते हैं, हो सकता है कुछ अच्छी बात समझ में आए। एशियाज फर्स्ट ईपीजेड, मतलब ये क्या है, ये जो टर्म है ना, जैसे ईपीजेड्स लिखा है, ये क्या है, export processing zone, was established in 1965 in Kandla Gujarat, है ना, in Kandla Gujarat. While these EPZs, मतलब export processing zone, had a similar structure to SEZ. जो एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन है ना, इनका सिमिलर स्ट्रक्चर होता है to SEZs. The government began to establish SEZ in 2000 under the foreign trade policy to redress the infrastructure and bureau and bureaucratic challenges that were seen to have limited limited to the success of EPZs. तो ई, होता क्या है बेसिकली, हम ये सब क्यों पढ़ रहे थे, एस ई जेड का मतलब क्या होता है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन होता है। बस आप इतना ध्यान रखिए, पूरा डीप में मत जाइए, आपके एग्जाम में इतना डीप में नहीं पूछा जाता। तो which of the following place has S E Z, special, special economic, ठीक है, जोन। सॉरी इस वाले क्वेश्चन में मैंने ज़्यादा टाइम ले लिया गाइस, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि which of the following place has have S E Zs in Madhya Pradesh. तो कहाँ कहाँ पर है, देखो जबलपुर में भी है और इंदौर में भी है, बस इसका आप ध्यान में रखिए। Next question number 12, which of the following division have the highest number of district. तो हमको पता होना चाहिए कि इंदौर के सबसे ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट हैं इंदौर में। Next question, which of the following tiger reserve also has a fort and cave shrine with Sanskrit inscription. तो कौन सा ऐसा, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व है। क्या कहना चाह रहा है एक बार आपको हिंदी में बताता हूँ पढ़ के। निम्नलिखित बाघ अभ्यारण्यों में से किसमें एक किला एवं संस्कृत शिलालेख के साथ गुफा मंदिर भी है? तो किसमें है वो? बांधवगढ़ बांध, बांधवगढ़ बाघ अभ्यारण्य में है, इसको आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन पर। नेक्स्ट विच, देखिए ये हमने अभी कर लिया क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 14 पर आते हैं। Which is the state animal of Madhya Pradesh. तो सबको पता होना चाहिए, जो एमपी वाले हैं उनको विशेषकर पता ही होना चाहिए, स्वाम्प डियर है ना, swamp deer. Next question, question number 15 is the recently launched Shaurya Smarak in Bhopal is dedicated to, किसको डेडिकेटेड है? मार्टियर्स को, ठीक है, जो शहीद हमारे हुए थे उनको डेडिकेटेड है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, question number 16, the only state to have more cities in the top 50 than Madhya Pradesh in the Swachh Survekshan 2017 is Gujarat, है ना। ए सिर्फ ओनली स्टेट बोल रहा है, the only state to have more cities in top 50, मतलब टॉप 50 में ज़्यादा सिटी हैं एकमात्र स्टेट की मध्य प्रदेश, मतलब comparison to Madhya Pradesh in Swachh Survekshan 2017 is, वो है कौन सा स्टेट है? गुजरात है। Next question, the river Pench meandering through the Pench National Park divided between Chhindwara and blank district. तो कौन सी जो पेंच रिवर है एक तो ये क्या कर रही है आपकी, ये, आ, ये मेंडरिंग कर रही है थ्रू पेंच नेशनल पार्क, जो आपका पेंच नेशनल पार्क है उससे निकल रही है कौन सी आपकी पेंच, आ, कौन सी पेंच रिवर, ठीक है। तो ये डिवाइड करती है किस किस को, ये छिंदवाड़ा को, और कौन से डिस्ट्रिक्ट को डिवाइड करती है, तो करेक्ट आंसर है सिवनी, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, छिंदवाड़ा और सिवनी को डिवाइड करती है कौन, Pench river.
Next question, the Bargi dam is on the river. Bargi dam किस रिवर पर है? नर्मदा पर है, सबको पता ही होना चाहिए। Next question number 19, the jewel of the Kanha national park is the. Kanha national park के जेवल कौन है? वो है बारासिंगा है, ठीक है। हिंदी में भी सुन लीजिए, कान्हा नेशनल मतलब कान्हा राष्ट्रीय उद्यान का अनमोल रत्न, जेवल मतलब वही अनमोल रत्न कौन है आपका? बारासिंगा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 पूछा जा रहा है, Phag is popular form of folk singing in the region of. तो फाग एक पॉपुलर फॉर्म है फोक सिंगिंग का, किस रीजन में? निमाड़ में है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर, तो देखिए हमारा अब ये भी कंप्लीट हुआ जीएस, जिसमें एमपी के भी क्वेश्चन थे। अब हम आ गए हिंदी पर, ठीक है। आज थोड़ी वीडियो लंबी हो रही है पर गाइज हम पूरा कंप्लीट करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हम मैथ और रीजनिंग छोड़ रहे हैं, तो हम, मैं कोशिश करूंगा आपके बाकी सब्जेक्ट तो कवर करा दूं। तो चलिए, महादेवी वर्मा की कृति है, तो कौन सी कृति है वो? अतीत के चलचित्र। इन चारों ऑप्शन में से महादेवी वर्मा की कृति का नाम क्या है? अतीत के चलचित्र, ठीक है। बाकी की कृति अगर आपको सुनना हो तो मैं आपको बता देता हूँ कि महादेवी वर्मा के अन्य रेखाचित्र कौन कौन से? स्मृति की रेखाएं, ये है एक तो। अन्य विकल्प देखिए, जैसे स्वर्ण धूली जो ऊपर दिया हुआ था, इसके क्या है? इसकी जो काव्य कृति किसने लिखी है? ये सुमित्रानंदन पंत जी की है, सुमित्रानंदन पंत की है। देन खंजन, अ, खंजन नयन, ये किसका है? अमृतलाल नागर जी का है, उपन्यास है ये। गीतिका, ये क्या है? ये गीत संकलन है, ये किसका है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की है, ठीक है, इसको आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, डोंगा शब्द है, डोंगा शब्द क्या है? ये एक देशज शब्द है। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट देखिए, अ, महोष, महोषध, महोषध में संधि है। महोषध में कौन सी संधि है? वृद्धि स्वर संधि है। अब मैं डीप में नहीं जा रहा हूँ, जल्दी जल्दी बता रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन पर, शूद्र का विलोम शब्द है, शूद्र का विलोम शब्द क्या होगा? विराट होगा, ठीक है, विराट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑटोनॉमी का हिंदी परिभाषित शब्द है। ऑटोनॉमी का हिंदी परिभाषित शब्द क्या है? स्व, स्वायत्त, स्वायत्तता, ठीक है, स्वायत्तता बोलते हैं ना, ऑटोनॉमस, ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है, ये स्वायत्तता बॉडी है एक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये गिरजा है भिक्षु कहाँ, बलि द्वार गया है आज रमा, पंक्ति में है। पंक्ति में क्या है ये? पंक्ति में आपका वक्रोक्ति अलंकार है, ठीक है, तो आपको अलंकार पढ़ना ही पड़ेगा तभी आपको ये पूरी लाइन समझ में आएगी ये क्या है। नेक्स्ट आते हैं, पाणिनीय शब्द में प्रत्यय है, क्या है प्रत्यय? मतलब लास्ट की वो देखते हैं लास्ट में क्या लग रहा है, तो ये लग रहा है लास्ट में, ठीक है, तो ये एक प्रत्यय है। नेक्स्ट आते हैं, कांटा निकालना मुहावरे का आशय है। कांटा निकालने का क्या है? ये चारों ही ऑप्शन सही है। बाधा दूर होना, अंतस की कसक मिटना या मन का कलेश मिटना, ये सब क्या है? कांटा निकालना ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपवाद शब्द का अर्थ नहीं है। इनमें से अपवाद शब्द का अर्थ जो नहीं है वो तो हमको दिख रहा है, व्यवधान नहीं है। क्या क्या है अपवाद शब्द का अर्थ? बदनामी भी होता है, कलंक भी होता है, सामान्य नियम को बाधित या मर्यादित करने वाला विशेष ये भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसके पास जितना चाहे उतना धन हो, उसके लिए हम क्या बोलते हैं? एक शब्द हम बोलेंगे हम बोलेंगे इच्छा सूचक वाक्य। मतलब सॉरी, हमसे वाक्य पूछा जा रहा है, इसके लिए हम क्या वाक्य लगाएंगे? इच्छा सूचक वाक्य। ठीक है, इस सेंटेंस के लिए क्या वाक्य लगेगा? जिसके पास जितना चाहे उतना धन हो, इच्छा सूचक वाक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, सागर शब्द का पर्यायवाची है। सागर शब्द का पर्यायवाची क्या है? ये है आपका अर्णव, अर्णव है। अर्णव आपका सागर शब्द का पर्यायवाची है, अर्णव। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, दोपहर, दोपहर बाद साक्षात्कार हुआ वाक्य है। ये किस तरीके का वाक्य है? यह कालबोधक, जिसमें काल के बारे में बताया जा रहा है ना, दोपहर, भोर, ये सब काल के बारे में बताया जा रहा है, इसलिए काल, कालबोधक संरचना है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, गुण भरा पद में समास है। गुण भरा पद में क्या है? तत्पुरुष है। तुलसी कृत, ये भी तत्पुरुष है, ऐसे ध्यान में रखिए। नेक्स्ट, स्वतंत्र मत समाचार पत्र प्रकाशित होता है। ये कहाँ से प्रकाशित होता है? जबलपुर से होता है। कौन सा? स्वतंत्र मत समाचार पत्र, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषाएं, भाषाओं हिंदी का स्थान है। तो पूरे वर्ल्ड में अगर हम देखें ना तो हिंदी का स्थान कौन सा है? आपका थर्ड नंबर पर हिंदी आती है, तीसरा। ठीक है, सबसे ज़्यादा कौन सी भाषा? हिंदी भाषा तीसरे नंबर पर बोली जाती है पूरे विश्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में विलोम शब्द युग्म नहीं है। कौन सा नहीं है? प्रतिकूल, अनुकूल, मतलब अकूल और प्रतिकूल ये विलोम नहीं है, बाकी ये सब विलोम है। प्राचुर्य, कमी, नफा घटा, नफा घाटा, मतलब नाफा मतलब मुनाफा नहीं होता, नाफा और ये घाटा, ये विलोम है। घटी बढ़ती ये सब विलोम है, लेकिन ये कोई विलोम नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य है। शुद्ध वाक्य ये वाला हमको दिख रहा है, साहित्य और जीवन का अभिन्न संबंध है। बाकी ये सब अशुद्ध है, आप खुद पढ़ के देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। Next question number eighteen is, eighteen question हमें निम्नलिखित में शुद्ध शब्द है। कौन सा शुद्ध शब्द है? सारे ही शुद्ध हैं। अंगारा, अंगार, अंग, अंगिरा, ये सब शुद्ध शब्द हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्नलिखित में समोच्चरित, समोच्चरित भिन्नार्थक शब्द युग्म नहीं है। देखिए हट्टा खट्टा एक भिन्नार्थक शब्द युग्म नहीं है। बाकी, बाकी देखिए यदा कदा है, चैन बेचैन है, रैन दिवस है, ये सब तो है, लेकिन ये नहीं है, तो इसलिए हमारा ये करेक्ट आंसर है। Next question number twenty, Maithili Sharan Gupt की कृति पंचवटी है। पंचवटी कैसी है? ये खंड काव्य है। पंचवटी आती है आपकी खंड काव्य में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अब हम देखिए रीजनिंग आ गई है, ये तो हम अभी नहीं कर रहे हैं, इसके आगे हम देखते हैं। तो बस आज हमारा सेशन इतना ही था। रीजनिंग मैथ्स में कंबाइन है, ये शायद सी आर टी लेवल का, कोई किसी लेवल का पेपर होगा, वैसे मुझे याद है शायद ये फॉरेस्ट गार्ड का पेपर है। तो बस इतना ही बताना था मेरे को। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और सभी लोगों को शेयर कीजिए।